एपिसोड नंबर 128 की स्टार्टिंग होती है और रोइंग किंग के डैड उसकी बातें सुन वहाँ से घूम कर जाते हुए कहते हैं, अरे यहाँ पर कुछ दोस्त आए हैं तो तुम यहाँ टाइम लेकर अपना विजिट करो। उसकी ये बातें सुन वो उसे मिडिल फिंगर दिखाते हुए कहता है, क्या ये मेरी बेटी का प्रिंटिंग एग्जीबिशन है? तो तुम खुद को मास्टर मत समझो और तुम बहुत ही ज्यादा बूढ़े हो चुके हो। वहीं रोइंग किंग और जेफी ये सब देख मन में कहने लगते हैं, क्या ये उन दोनों का प्यार है? फिर उन दोनों को एक दूसरे से जलन है। और फिर सीन शिफ्ट तरह में नेक्स्ट दिखाया जाता है जहाँ पर वो व्यक्ति रोइंग किंग से कह रहा होता है, सर बॉस को आपसे कुछ बात करनी है तो उन्होंने आपको नीचे बुलाया है। तब रोइंग किंग कहता है, मेरे ख्याल से उन्हें जरूर मुझसे कुछ इम्पोर्टेंट बात करनी होगी। फिर रोइंग किंग नीचे आता है और उनसे कहता है, आप खुद यहाँ पर आए तो मेरे ख्याल से आपको जरूर कुछ इम्पोर्टेंट बात करनी होगी, है ना? याओडे कहते हैं, नहीं ये कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं है, ये सिर्फ एक फूड कंपनी का मैटर है और कोई है जो चाहता है कि तुम ओवरऑल सिचुएशन को संभालो। तब रोइंग किंग कहता है, कुछ दिन पहले मीटिंग में मैंने अपनी राय रख दी थी कि ये मेरी एक्सपर्टीज नहीं है, मैं इस सब चीजों में शामिल नहीं होना चाहता और जहाँ तक रही बाकी चीजों की तो मेरे ख्याल से आप उसकी व्यवस्था खुद ही कर सकते हैं। फिर याओडे कहते हैं, ठीक है, तुम हमेशा वही काम करते हो जिसमें तुमको पूरा यकीन होता है और ये आपका ही फायदा है और तुम्हारी गर्लफ्रेंड का नाम जेफ्यू है, है ना? और मैं ये बात नहीं जानता कि तुम्हें ये बात पता है या नहीं कि उसके डैड के साथ मेरे कुछ कनेक्शंस है। तब रोइंग किंग कहते हैं, हाँ, और शायद यही कारण है कि उसके डैड हमारे साथ एक होने के लिए सहमत नहीं हुए। आगे योडी कहता है, ये हमारा मामला है और इससे तुम्हारा और तुम्हारी गर्लफ्रेंड का कोई लेना देना नहीं है। वो यंग था तो वो तुम्हारी मॉम का प्रशंसक था और मेरा कॉम्पिटिटर था और इसीलिए मुझे उसकी बेटी पर पूरा यकीन नहीं है, तो इसीलिए मैं तुमसे कह रहा हूँ कि तुम्हें शादी के बारे में एक बार फिर से सोचना चाहिए। अब रोइंग किंग कहता है, आपको इसके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है और मैं आपकी बात नहीं सुनूंगा और मैं उसे पसंद करता हूँ और इससे आपका कोई लेना देना नहीं है। जहाँ तक रही आपके और जीबीयू के बीच की नाराजगी का सवाल, तो ये आप दोनों के बीच का मामला है, इसमें हम लोगों को आप मत घसीटिए। याओडे कहता है, अगर तुम मेरी बात नहीं मानते हो तो तुम हमारे घर में एंटर नहीं हो सकते। अब रोइंग किंग कहते हैं, हाँ ठीक है, वैसे भी हमें रहना भी वहाँ पसंद नहीं है। उसका ये जवाब सुन याओडे कहता है, तुम रोइंग किंग अतीत में ये सब बातें इतनी सरल नहीं थी जितना कि तुम सोच रहे हो, मेरी भी कुछ अपनी कठिनाइयाँ थी। फिर रोइंग किंग कहता है, मुझे नहीं लगता कि कोई व्यक्ति जब अपनी वाइफ को धोखा देता है तो उसे खास तौर की कोई कठिनाइयों की जरूरत नहीं है, और आपने ये किया है तो आपको इसे स्वीकार करना चाहिए और एक व्यक्ति का यही तो रवैया होता है, है ना? और फिर सीन शिफ्ट होता रोइंग किंग हमें जेफी के पास दिखाया जाता है और वो उससे कह रहा होता है, हनी रोंग याओडे मुझे धमकाने के लिए मेरे ऑफिस आया था। तब जेफ्यू कहती है, तो मुझे क्या करना चाहिए, क्या तुम्हारे लिए मुझे उसे पीटना चाहिए? और गाइस इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।